bollywood का बादशाह किंग खान shahrukh khan ने पटक दिया, पछाड़ दिया, धूल चटा दिया salman khan और aamir khan को। वो कैसे, चलिए जानते हैं। नो डाउट salman khan और aamir khan bollywood का दिग्गज कलाकार है और shahrukh khan के बुलंदियों जैसे ही बुलंदियां रखते हैं, स्टारडम रखते हैं। लेकिन salman khan और aamir khan ने जो अपने अपने कैरियर के सबसे बड़े मुकाम को, उपलब्धियों को कई वर्षों में हासिल किए थे, उससे कहीं बड़ी उपलब्धि shahrukh khan ने एक झटके में अचीव कर लिए हैं। salman khan ने अपने फिल्मी कैरियर में पांच सबसे हाईएस्ट ग्रॉसिंग फिल्म दिए हैं। बजरंगी भाईजान 614 करोड़, सुल्तान 581 करोड़, टाइगर जिंदा है 564 करोड़, टाइगर 3 435 करोड़ और किक 388 करोड़। salman khan के इन पांचों फिल्मों का टोटल कलेक्शन दो हज़ार पाँच सौ बेरासी करोड़ रुपए होता है। वहीं aamir khan भी अपने फिल्मी कैरियर में पांच हाईएस्ट ग्रॉसिंग फिल्म दिए हैं। दंगल 745 करोड़, पीके 641 करोड़, धूम 3 540 करोड़, थ्री इडियट्स तीन सौ सत्तावन करोड़ और ठग्स ऑफ हिंदुस्तान दो सौ तिरसठ करोड़। aamir khan के इन पांचों फिल्मों का टोटल कलेक्शन 2546 करोड़ रुपए होता है। और अब जानते हैं shahrukh khan के फिल्मी कैरियर के पांच सबसे हाईएस्ट ग्रॉसिंग फिल्म के बारे में। जवान ग्यारह सौ चौरासी करोड़, पठान दस सौ पचास करोड़, चेन्नई एक्सप्रेस चार सौ बाईस करोड़, हैप्पी न्यू ईयर तीन सौ तिरासी करोड़, डंकी जिसकी कमाई 417 करोड़ रुपए हो चुका है मात्र 15 दिन में। लाइफ टाइम में डंकी आराम से 490 से 500 करोड़ रुपए तक का कलेक्शन कर लेगी। और फिर shahrukh khan के इन पांचों मूवी का टोटल कलेक्शन 3540 करोड़ रुपए के आसपास हो जाएगी। salman khan के पांच हाईएस्ट ग्रॉसिंग फिल्म का टोटल कलेक्शन दो हज़ार पाँच सौ बेरासी करोड़ रुपए। aamir khan के पांच हाईएस्ट ग्रॉसिंग फिल्म का टोटल कलेक्शन दो हज़ार पाँच सौ छियालीस करोड़ रुपए। और shahrukh khan के पांच हाईएस्ट ग्रॉसिंग फिल्म का टोटल कलेक्शन तीन हज़ार पाँच सौ चालीस करोड़ रुपए अप्रॉक्स लगभग होता है। अब आप सभी बताइए, shahrukh khan ने सलमान आमिर को पछाड़ दिया कि नहीं? कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। और यदि आप सबों को ये जानकारी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना और साथ ही चैनल के बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। Thanks, मिलते हैं एक और नई वीडियो लेकर, तब तक के लिए good wishes for good luck.